Class 8 के स्टूडेंट, exercise 20a का क्वेश्चन नंबर 2 से लेकर के 5 तक हम आपको इस वीडियो में समझाएंगे और मैं उम्मीद करता हूं कि आप अपना वर्क टाइमली पूरा करेंगे और आगे अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करेंगे, उनकी भी हेल्प करेंगे ताकि उनका भी वर्क अच्छे से हो सके। और अपने अधिक से अधिक फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा और उन्हें भी इस तरह से आप स्टडी कीजिए कि आप दूसरों को समझा सकें, दूसरों को बता सकें कि क्वेश्चन किस तरह से होगा। तो आइए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। The dimensions of a rectangular water tank are 2 meter 75 centimeter by 1 meter 80 centimeter by 1 meter 40 centimeter. How many liters of water does it hold when filled to the brim? ठीक, कोई टैंक है, क्यूबॉइडल फॉर्म में है, उसकी length 2 metre 75 centimetre, breadth 1 metre 80 centimetre and height 1 metre 40 centimetre है। ये ब्रिम तक, मतलब ब्रिम का मतलब होता है ऊपर तक पूरी तरह से भरा हुआ है। आपको बताना है कि इस तरह के क्यूबॉइडल टैंक में कितना लीटर पानी आ सकता है। तो यहाँ पर आपने मेंशन करना है पहले length. Length is equal to 2 metre 75 centimetre, it means हो गया 275 सेंटीमीटर। क्लियर हो गया भाई। 2 मीटर में 100 से मल्टीप्लाई कर दो, 200 प्लस 75, 275। Breadth, breadth is equal to 1 metre 80 centimetre, 100 one जा 100 प्लस 80, 180 centimetre. Height, height is equal to 1 metre 40 centimetre then 140 centimetre. आपको क्या करना है, volume of water tank, volume of water tank, water tank कैसा है, क्यूबॉइडल है, तो L into B into H हो जाएगा बेटा। 275, 180, 140 और 3 टाइम सेंटीमीटर इंटू सेंटीमीटर into centimetre, तो ये सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। क्लियर हो गया इतना सा। अब आपको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है ना। देखो आपने इसका जीरो यहाँ पर पहले कर दिया, अब 18 की टेबल आप करें 275 में, 275 में आप 18 की मल्टीप्लाई कर दें, कितना हो जाएगा 4950, ठीक। और उसमें आप फिर देखिए 1 0 ये, 1 0 ये, 2 0 हो गया, 1 0 आप ये ले लीजिए। अब 495 में आपको फोर नाइन्टी फाइव में फोर्टीन से मल्टीप्लाई करना है तो कितना जाएगा, सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड थर्टी। करके देखिएगा इस चीज़ को, सेंटीमीटर क्यूब। क्या हमारी कैलकुलेशन सही है, ये चीज़ आपको भी देखना है। अब हम यहाँ पे नोट करेंगे one thousand centimetre cube is equal to one litre होता है। क्लियर ना, ये चीज़ आपको लर्न करने के लिए है, इसे ज़रूर लर्न करें, ठीक। अब यहाँ पर हो गया sixty nine three and four time zero centimetre cube, six nine three four time zero upon one thousand, one two three one two three, तो कितना हो जाएगा six thousand nine hundred thirty litre of water in that tank. Okay, question आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया ना, ठीक है। अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कीजिएगा, उनकी ज़रूर हेल्प कीजिए ताकि उनका भी वर्क समय से पूरा हो सके और वो भी क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझ सकें। Next question, a solid rectangular piece of iron measuring one point zero five metre, seventy centimetre and one point five centimetre. Unit को बहुत ध्यान से देखिए, एक मीटर में है और दो सेंटीमीटर में है। Find the weight of this piece of iron in kilogram. इसको किलोग्राम में आपको इसका वेट फाइंड करना है। If one centimetre cube of iron weight eight gram. इस तरह से कोई आयरन का पीस है जो किस फॉर्म में है, क्यूबॉइडल फॉर्म में है, ठीक है। इसमें लेंथ भी है, ब्रेड्थ भी है, हाइट भी है, ये आपको, और इस सॉलिड का, ठीक, आपको क्या करना है, वेट बताना है कि इसका वेट क्या होगा। तो बेटा यहाँ पर सबसे पहले देखो length, length is equal to one point zero five metre है। अगर हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दें तो ये हंड्रेड फाइव सेंटीमीटर हो जाएगा। ब्रेड्थ, ब्रेड्थ कितना है, ब्रेड्थ है सेवेंटी सेंटीमीटर, ये भी सेंटीमीटर, ये भी सेंटीमीटर, क्योंकि हमें जो पूछा गया वो सेंटीमीटर क्यूब में पूछा गया, तो सारे को सेंटीमीटर में रखना पड़ेगा। Height, height is equal to one point five centimetre. Then volume of iron is equal to L into B into H, one hundred five seventy multiple by one point five centimetre cube. देखिए आपको मल्टीप्लाई किससे करना है, हंड्रेड फाइव की मल्टीप्लाई पहले आप सेवेंटी से कर लो, ठीक है। तो यहाँ पर कितना जाएगा, एक बाई जीरो इसका बढ़ा लीजिए और हंड्रेड फाइव की मल्टीप्लाई सेवन से करो तो सेवन थर्टी फाइव हो जाएगा। करके देखो, 1.5 सेंटीमीटर क्यूब। अब इसमें मल्टीप्लाई किससे करना है, 15 से करके एक पॉइंट और बढ़ा लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पर आपने मल्टीप्लाई करना है किससे, 1150 ये हो गया, ठीक है, 110 हो जाएगा। अब यहाँ पर 110250, क्या करना है, एक के बाद पॉइंट है, इसको हटा दीजिए। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 11025 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक, ये आ गया, समझ में आ गया ना। अब इसको क्या करना है, आप यहाँ पे लिखोगे कि जब यहाँ पूछा 1 सेंटीमीटर क्यूब का जो वेट है 8 ग्राम है, तो 1 centimetre cube is equal to 8 gram, ठीक, 8 ग्राम हो गया। Then 11025 centimetre cube is equal to 8 multiple by 1025 gram, ठीक है। कर लो मल्टीप्लाई, एट फाइव जा फोर्टी, एट टू जा सिक्सटीन, फोर ट्वेंटी, यहाँ पर टू आ जाएगा, एट वन जा एट वन जा एट ग्राम हो गया। अब क्या करिए, 1000 gram is equal to 1 kilogram, 88200 gram, 88200 upon 1000, two zero से कैंसिल कर दीजिए, कितना जाएगा, 88.2 किलोग्राम, ये इसका फाइनल आंसर हो जाएगा। इस तरह से स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 4 को रीड करते हैं। 4 है the area of a courtyard is 3750 metre square, मतलब 3750 मीटर स्क्वायर। तो आप यहाँ पर नोट कर लीजिए, area of a courtyard is equal to L into B होता है। कितना दिया है, 3750 मीटर स्क्वायर। क्लियर हो गया। Find the cost of covering, find the cost of covering, हम्म, यहाँ पर, और cost of covering it with gravel to a height of 1 centimetre. देखिए मीटर स्क्वायर में और ये सेंटीमीटर में है, तो पहले हमने क्या करना है, हाइट को यहाँ लिखना वन सेंटी, वन सेंटीमीटर और 1 को 100 से डिवाइड कर दो तो 0.01 मीटर हो गया। इतना समझ आ गया ना। अब वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ ग्रेवल, ये फाइंड आउट करना है। Volume of gravel is equal to area multiple में हाइट। एरिया मल्टीपल में क्या होगा बेटा, हाइट। एरिया का क्या हुआ भाई, एल इंटू बी हो गया, और मल्टीपल में हाइट कितना हुआ ये, तो एल इंटू बी की कितनी है 3750 एंड 0.01 मीटर क्यूब। ठीक है, अब यहाँ आ जाएगा 37.5 मीटर क्यूब। वॉल्यूम आपने फाइंड आउट कर लिया। अब इसने क्या कहा, if the gravel cost rupees 6.40 पर मीटर क्यूब, तो यहाँ पर आप लिख दें सबसे पहले कि cost of gravel for 1 metre cube is equal to rupees 6.40। ठीक है ना, क्वेश्चन में गिवन है आपके। अब यहाँ पर क्या करिएगा, यहाँ से इसने कहा कि भैया अगला क्या होगा, तो टोटल कॉस्ट यहाँ लिख दीजिए। Total cost is equal to 6.40 multiple by 37.5। चलिए मल्टीप्लाई कर लेते हैं। यहाँ पर 6.4 की 37.5 से मल्टीप्लाई कर दो बेटा। 6.40 की मल्टीप्लाई आपको 5 से पहले करना है। कितना आ जाएगा यहाँ पर 32, फाइव जीरो जा जीरो, फाइव फोर जा ट्वेंटी और यहाँ पर 32, ये कर लीजिए। फिर क्या करना है, यहाँ पर 6.40 की मल्टीप्लाई आपको किससे करना है, 7 से करना है। तो कितना आ जाएगा यहाँ पर सेवन जीरो जा zero, twenty eight carry two, forty two और टू फोर्टी फोर, ये आ गया। फिर आपको 3 से मल्टीप्लाई कर लेना है। थ्री जीरो जा जीरो, थ्री फोर जा ट्वेल्व, एटीन एंड वन नाइनटीन। अब आप इसको दो कितना आ रहा है, इसको आप प्लस कर लो, ठीक है, इसको प्लस करके आप देखो कितना आ रहा है, इसमें प्लस करिए 0 0 10 3 1 4 4 8 2 10 कैरी 1 13 एंड 1 14 एंड 1 1 2, 2 के बाद यहाँ पर पॉइंट और 3 के बाद यहाँ पर ही हटा दीजिए, कितना हो जाएगा 240 रुपीज़। फाइनल आपका आंसर हो गया बेटा। इस तरह के क्वेश्चंस में आपने देखा कि पहले आपने इस क्वेश्चन को 4 को किया और उसके बाद, अ, रिमेनिंग पार्ट आपने ये कर लिया, मल्टीप्लाई करके आपने देख लिया, 240 हो गया। लास्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का, क्वेश्चन नंबर 5।
How many can, uh, person can be accommodated in a hall of length 16 meter, breadth 12.5 meter and height 4.5 meter. कोई हॉल है जिसकी लेंथ 16 मीटर है, ब्रेड्थ 12.5 मीटर है और हाइट 4.5 मीटर है। ठीक है। Assuming that 3.6 meter cube of air is required for each person, और एक पर्सन को उस हॉल में बैठने पर 3.6 मीटर क्यूब एयर की नीड है। ठीक है ना। आपको ये बताना है कि उस हॉल में कितने पर्सन बैठ सकते हैं। तो बेटा यहाँ पर सबसे पहले हम मेंशन करते हैं length. Length is equal to 16 metre and breadth, breadth is equal to 12.5 metre and height is equal to 4.5 metre. Then आप ये फाइंड कर लें volume of air in the hall, उस हॉल में कितना वॉल्यूम होगा, तो L into B into H, air की वॉल्यूम क्या हो सकती है, तो आप इसको मल्टीप्लाई करें, ट्वेल्व पॉइंट फाइव की मल्टीप्लाई आप सिक्सटीन से कर दें। ठीक है ना, ट्वेल्व पॉइंट फाइव की मल्टीप्लाई आप सिक्सटीन से करें और उसके लिए पहले सिक्स से कर दीजिए, तो कितना आ जाएगा, सिक्स फाइव जा thirty, twelve three fifteen, carry one, seventy five आ गया बेटा। और यहाँ पर five two and one, zero ten, nine one ten, one one two, one के बाद पॉइंट लगा करके इसको हटा दीजिए। अब कितना बचा, टू हंड्रेड हो गया। ठीक, तो यहाँ पर sixteen multiple by twelve point five multiple by four point five metre cube, इनकी मल्टीप्लाई करी बेटा आपने तो कितना ले आए, two hundred. Four five metre cube, forty five two जा नाइन्टी हो जाएगा। ठीक है ना, फोर्टी फाइव टू जा नाइन्टी और यहाँ के टू जीरो और कर लीजिए, वन के बाद पॉइंट लगा लीजिए, मीटर क्यूब। इट मीन्स हम ये कह सकते हैं यहाँ पर कि नाइन हंड्रेड मीटर क्यूब उस हॉल में एयर की ज़रूरत होगी। अब one person, one person required air is equal to three point six metre cube. एक पर्सन को कितना एयर चाहिए, three point six metre cube air चाहिए। तो number of person, number of person can sit is equal to total volume of air upon air for one person. ठीक है बेटा, वन पर्सन। टोटल वॉल्यूम कितना आया बेटे, 900 डिवाइड बाई 3.6, इसको आप 9000 कर लेंगे और यहाँ से पॉइंट हट गया। इसको डिवाइड करेंगे तो 250 आएगा। यहाँ पर कितना जाएगा, 250 person can sit in the hall. उस हॉल में 250 पर्सन्स जो होंगे वो एकोमोडेटेड होंगे, बैठेंगे, राइट। इसी तरह से बेटा हम लोग सिनेमा हॉल में कितनी सीटें लग सकती हैं, किसी हॉल में कितनी सीटें लग सकती हैं, इसका मेज़र ऐसे ही होता है, ठीक है। ताकि उसमें अगर हमने इससे ज़्यादा लोग बैठ जाएंगे ना तो सफोकेशन होगा, घुटन सी होगी, क्योंकि वहाँ पर पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिलेगी। इसलिए उसमें कितना वॉल्यूम एयर का होता है और एक पर्सन को कितना चाहिए होता है वो लेकर के डिवाइड कर लेते हैं, तो हम एक्चुअल नंबर ऑफ सीट वहाँ पर अरेंज कर सकते हैं। ये कहीं के लिए भी अप्लाई हो सकता है, किसी टेंट के लिए, किसी हॉल के लिए, किसी मैरिज हॉल के लिए, कहीं पर भी। मैं समझता हूँ क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से आ गया होगा। अपने फ्रेंड्स को ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks to watch.